हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका हमारे चैनल पर। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ गर्दन और कोहनी। आप अपनी गर्दन और कोहनी को कैसे साफ़ कर सकते हैं? कई लोगों की कोहनी और गर्दन पे टाइनिंग बहुत ही जमी रहती है और कालापन होता है, जिससे कि काफ़ी लोग काफ़ी लोग परेशान रहते हैं। गर्दन और कोहनी का मैल आप कैसे उतारें, टैनिंग कैसे उतारें, उनको कैसे साफ़ रखें, वो सब चीज़ें मैं आप आपको बताऊँगी। किसी किसी की कोहनी व गर्दन बहुत काली होती है, काली पड़ने से उन्हें दिक्कत होती है, बहुत परेशानी होती है हर चीज़ में। तो आज आपको मैं आपको बताऊंगी अपनी कोहनी की और गर्दन को कालापन कैसे दूर करो और एकदम चमकदार कैसे gora बनाए। तो आपको लेनी है एक चम्मच दही, उसमें आपको मिलाना है एक, एक चम्मच चावल का आटा। दही और चावल के आटे में और थोड़ा सा आपको नींबू का रस निचोड़ना है। नींबू हमारी टैनिंग को निकालता है। अब आपको इन तीनों चीज़ों तो चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। अब मैं आपको बताऊंगी अपनी गर्दन पर और कोहनी पर आपको कैसे मसाज करनी है। देखिए आपको कैसे मसाज करनी है। गर्दन और कोहनी पर आपको ऐसे मसाज करनी है। मैं आपको अपने हाथों पर कर कर बता रही हूँ, आपको अपनी गर्दन पर और कोहनी पर इसका इस्तेमाल करना है, क्योंकि मानिए दोस्तों आपकी कोहनी पर जो मैल है वह टाइनिंग वगैरह है तो वो निकल जाएगी इससे। मैंने मैंने भी इसको ट्राई किया, मुझे फ़ायदा मिला, तो तभी मैं आपके लिए यह टिप्स लेकर आई हूँ। आपको पाँच से सात मिनट तक अपने हाथ गर्दन पर और कोहनी की मसाज करनी है। धीरे धीरे आपको मसाज करनी है। मसाज करने के बाद इसको आपको धो लेना है। इसको आप चाहो तो रेगुलर भी कर सकते हो, या तो जिसके पास टाइम हो तो वो रेगुलर भी कीजिए, और नहीं तो आपको सप्ताह में दो या तीन बार भी कर सकते हो। तो आपकी धीरे धीरे जो टाइनिंग है हाथ कोहनी की वह गर्दन की वो साफ़ होती चली जाएगी। कैसी लगी आपको ये हमारी वीडियो, प्लीज़ हमें comment में बताना आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।